बॉलिवर्ट इंडस्ट्री के वान आफ दे मोस्ट अडॉरेबल कपल रनबीर कपूर और आलया भट शादी के बंधन में बंधने वाले हैं इनकी वेडिंग फेस्टिविटीज ओफिशियली आज से शुरू हो चुकी है रनबीर कपूर के बैंडरा वाले वास्तू रेजिडेंस के बाहर बहुत से लोगों को देखा जा सकता है यहां पर फुल ओन तैयारियां चल रही है और गेस ने भी आना स्टार्ट कर दिया है आज होने वाली है आलया भट की मेंधी सेरेमनी सो दाट जब बाकी सभी गेस मेंधी लगवाए तो जो हमारी ब्राइड है आलया भट वो उस टाइम पर एकदम फ्री हो और अपनी मेंधी को इंजॉय कर सके इसी प्री वेडिंग फेस्टिविटीज के लिए रनबीर कपूर के घर पहुँच चुकी है उनकी मॉम नीतु कपूर जो की एलो कलर के सूट में नजर आई वेन्यू पर उनके साथ पहुँची रिदिमा कपूर सानी भी जो रनबीर की सिस्टर है और रिदिमा की डॉर्टर समायरा को भी कार में देखा जा सकता है इन तीनों ने पेपराजी को काफी अच्छे से ग्रीट किया और नीतु कपूर ने तो सभी के सामने हाथ भी चोड़े इसके साथ साथ रनबीर कपूर के दूसरे फैमिली मेंबर्स जैसे रनबीर की बुआ रीमा जैन भी यहाँ पर पहुँच चुकी है नताशा नंदा को भी आते हुए कैप्चर किया गया कुछ गेस्ट है जो एर कंडिशन वैंज में आ रहे हैं सो दार पेपराजी उन्हें कैप्चर ना कर सके आलिया भट के अंकल के एकोर्डिंग इन दोनों की शादी कल यानी 14 एपरेल को दुपैर को तीन बजे होने वाली है जो की सिर्फ क्लोस फैमिली मेंबर्स और फ्रेंड्स की प्रेजन्स में होगी रन्बीर और आलिया की शादी से पहले उनके फ्रेंद और फामिली मेंबर्स उन्हें कॉंग्राचुलेट कर रहे हैं अयान मुखरची की तरह करन जोहर ने भी इन दोनों को विश करते हुए लिखा Love is light and I know the amount of light you have brought into each other's and our lives with your love to new beginnings and more इला अरुन ने भी सासुमा यानि की सोनी रासदान को कॉंग्राचुलेट करते हुए लिखा हमारी सोनी सासुमा बन रही है Congratulations महेश and dear सोनी God bless Alia and Ranbir